आज के ब्लॉग के शुरूआ तो सुबा के छे बजे मेरा नाम है विवेक मैं हुं इंडिया से और अभी इटली में हूँ फिलाल अभी कि अगर बात करूँ तो मैं सुबकर उड़ गया हूँ और अभी जा रहा हूं मैं पोस्ट आफिस क्योंकि मुझे अपने यहां के करों फोटी यूरो फिर वहां स़यरे कर फिर जाओंगा अ बहुति करोंगा तशीख पीर अव 빌शक नि compromise करूब भिराने करें कर फिर आओंगा तो स्थाओ भी, हुणियों नहीं ही नहीं श्युक्राहिया ना 1 फिरही तवस मैं बस में अकेले ही मैं कोई अब इतना सुवर नहीं जा रहा है कि बेसिकली अभी सबके एक्जाम सेल रहे हैं तो लोग लेट नाइट अपड़ते हैं और सुवर सो रहे होते हैं तो समय कोई भी नहीं जाता है कि अभी आगे हो मैं सिटी सेंटर और अभी हां समय को वोग करके जाना है लगभग 70-70 मिटर चलिए पहुचते हैं और मुझे भी नहीं पता है कि खुला हुआ कि नहीं पहुचते हैं यह सामने जो यह वाली बिल्डिंग दीख रही है ना यह पहली यह है उसके और इंग उसक मैं तो यह वाली बिल्डिंग में चुक्त कि और यहां भरतीं जोगे हैं लिदीज ऐसा तून में कि लग भी बेढ़िया हैं नहीं है थेंक लोग जा रहे हैं तो यह लोग नहीं है अभी यहां से आइटिंक यह लिखा हुआ है ना पोस्ते इतलिया ने यह रहा बिले और इसकी इंट्रेंस यहां से अब बें तो होगी है चले चलते हैं अंदर अब खुला तो था बेकर दर्वाजा बाइब खुला हुए था बट अंदर कोई है नहीं तो मुझे लगड़ा कि ऐसा ही रहता है कि जब टाइम होता तो लोग अंदर आयाते हैं तो काम साथ होता है अपने इंडिया मोझा पूरा सटर लगा हो था लोग होता है तो मुझे तो ला कर दो घूम कर आते हैं है अच्छाइब अच्छाइब एक एक लाग तो अच्छाइब अच्छाइब आ यहां पर अच्छाइब आप अच्छाइब अच्छाइब आपन हो गए है जिली फड़ा पर चलते हैं अंदर इसका लेते हैं इसके बहुत ना काम करते हैं को को कि गसा बचल अच्छाइब और यदол करते हैं इसके बाद के बाद आनर उता क्छाइब ना कि पिर यह कुले गांशSON कि परwarश्ज बहुत अब यह कुलेगा ऐसके सत्वे बाता आपने ना काम होगए और आप्छाइब और अब चस्चा हैं मदा दो मस्त्राइब का बस में जा रहा हूं बस तॉप सामने ही है और यहां से लूँगा बस नमबर टू और बस नमबर टू लेकर सीधे जाओंगा कोसुरा यानि की पुलिस एस्टेशन और वहां पर यह अपना जो भी रसिट है यह समिट कर दूँगा फ्रेंड्स अभी यहां पहुच गया हूं मै मैं बस से उतर गया हूं और यहां से मुझे वॉक करके जाना है और यहां से लगभग लगभग तीन सो मीटर जाना होगा मुझे वहां आगे से जो ट्रक दिख रही नहीं है यहां से लेप्ट होना है यहां पहुच गया है और यहां पर बस ही हो रहा है मान गये तरफ तरंट तरंट हो जाएगा मैं इस वार्फ जाएगा और अ करिया प्राइब में था तो मैंने रिक्वेस्ट कर रहा तो यह नहीं हो रहा हुआ थिए प्रेंट्स भी मेरा यहां से काम हो गया है मैं यहां पहुचा था नौ बचे और नौ बच के पांच मिन मैं फ्री होके बाहर आ गया हूं हुआ है क्यों जो आँ पहुचा थो उन्होंने पुछा मैंने बोला मेर किल का है तो आनों बोला कला ना पड़ेगा आपको को था मैंने रिक्वेस्स करना बताया है comunque मैं दिखाए अपना सेडूल एक्जाम कि मैंने बोला कल मेरे एक्जाम है तो पॉसिबल नहीं आप आना तो वो मान गए और सबसे पहले सबसे पहले जितने लोग का अपॉइंटमेंट है सबसे बोला कि इनका एक्जाम्स है तो पहले मैं फ्री कर देते हूं कि इनको सड़ीज करनी सब और मैं बाहर आगया हूं मैं पहुच कहा हूं अब बस जा रहा हूं इस तड़ी करने के लिए क्योंकि अभी काफी टाइम में डेड़े संटे पचे हुए मेरे लंच स्टार्ट होने में तो तब तक मैं रिवाइस कर लोगा अपना नोर्स फ़र्स जो पार्ट है अब उस दीजार्ट हो गया है यह तरहरा है यह तो फटाफट करते हैं लेंच और निकलते हैं यहां से क्योंकि 20 मिन के बाद हमारी अगली बस है तो फटाफट लेंच करके निकल जाएगे तो फ़िर नहाद होकर इस सब्स्टार्ट होगा है क्योंकि अभी नीन दानी डग यह रात में कम सोया था नहालूगा थोड़ा फ्रस्ट नसा जाएगा फ्रेंट्स अभी हमारे लिंच हो गया है बढ़को नीन दारी तो मैं सोचा थोड़ा कॉफी ले ले लेते हैं को तो केंटिन मेरी कॉफी ले रहे हैं मैं और मेरा फ्रेंट राद हूँ कि अभी दो पार के बज़ रहें एक और अभी मैं ने होसल पहुच गया हूँ और अब सीधे जाकर सावर लेने के लिए सीधे सावर रूमें चला जाओंगा क्योंकि नेंद बहुत भयाना कारिया कर मैं पांच मिट लिए बैठा या फिर लेटा फिर पक्का मैं सो जाओंगा और स्टड़ी मेरी नहीं हो पाएगी तो चलिए फड़ फड़ पहुचते हैं सिर्फ साथ घंटे में को टिकना है साथ घंटे अगर टिक गया अना तो फिर मेरा काम हो जाएगा क्योंकि रात के आठ बजे तक मैं स्टड़ी करूंग उसके बस वो जाऊँगा तक कि कल सूब अर्ली मॉनिंग उट जाएगा तो नो बजे की बस लेनी होगी फेंट सभी मैं सौबर लेकर आ गया हूं और अब जा रहां बिल्कुल नीन नहीं आ रही है होप सामके साथ आट बजे तक मैं ऐसा ही टिका रहा हूं ताकि मेरी स्टड़ी कंप्लीट हो जाए और अगर आज ह मैं कर लिया तो डेफिनेटली कल अच्छे मांक्स मैं ले आ सकता हूं मुझे ऐसा लग रहा है जो कि जो सेकंड मॉडल में मुझे चार तरह के टॉपिक कंप्लीट करना है जैसे मैं से तीन टॉपिक मेरे अलड़ी कंप्लीट है मतलब वह प्रैक्टिकल से हैं कोडिंग से है तो वह देख लूँगा और बाकी फर्स मॉडल के लिए जो फॉर्मूला वेग रहे हैं तो मैं एरपोर्ट पर भी उससे रिवाइस कर रहा हूं तो मुझे लग रहा था कि हाँ चीज़े 80 परसंट चीज़े हैं वह राइट हो इसमें अपने आपको टेस्स कर रहा था तो ए करते हैं स्टेडी स्टार अपने हैं फिर्स भी रात के बज़रें ना और अभी मेरे स्टेडी कंप्लीट हो गई है और जो जो चीज़े थी टॉपिक सी मैंने स्टेडी करने को बाद रिवाइस भी कर लिए अब मेरे अंदर थोड़ा सा कॉन्फियंट बिल अप हुआ है और अभी सो जाओंगा तो कल सुबर में जल्दी नीन भी खुल जाएगी तो चलिए इस ब्लॉग कहीं तक रखते हैं मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में तब सब्सक्राइब बाबाई जैसर राम हर हर महादेब